हेलो फ्रेंड, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल गुरु मंत्र। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ BAL VIKAS का पार्ट इक्कीस। इससे पहले बीस पार्ट बना चुका हूँ। जिन लोगों ने नहीं देखी और जो संविदा शिक्षक की तैयारी कर रहे हैं वो मेरी प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहला क्वेश्चन है, लिखना, पढ़ना और बोलने संबंधी विकारों को क्या कहते हैं? तो इसे क्या कहते हैं? डिस्लेक्सिया कहा जाता है, लिखना, पढ़ना और बोलने संबंधी विकार को। अवधान संबंधी विकार को क्या कहते हैं? तो इसे ए डी एच डी कहा जाता है, अवधान संबंधी विकार। विशिष्ट बालक कौन होते हैं? तो वे बालक जो सामान्य बालकों से हटकर होते हैं, इन्हें एक नया शब्द दिया गया है, विभिन्न योग्यता रखने वाले बालक, जिनके पास एक अलग से कुछ हटके होता है अन्य बालकों की अपेक्षा, तो उन्हें क्या कहा जाता है? विशिष्ट बालक कहा जाता है। विशिष्ट बालकों में कौन कौन से बालक आते हैं? तो इसमें काफ़ी सारे बालक आते हैं जो प्रतिभाशाली बालक हों, पिछड़े बालक हों, गूंगा, बहरा, अंधा, सृजनशील बालक, संवेदनात्मक दृष्टि से पिछड़े बालक, विकलांग बालक विशिष्ट बालकों की श्रेणी में नहीं आते हैं। तो जो विकलांगों को नहीं रखा जाता है, जिसमें बस ओनली गूंगा, बहरा और अंधे को रखा जाता है। तो इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें, विकलांगों को इस श्रेणी में नहीं रखा जाता है। समावेशी शिक्षा किसे कहते हैं? तो विशिष्ट बालकों के लिए बनाई गई नई शिक्षा प्रणाली समावेशी शिक्षा कहलाती है। जैसे गूंगों, जो गूंगे बोल बहरे जो सुन नहीं सकते, तो उनके लिए कानों की मशीन, तो ये क्या हो जाती है? समावेशी शिक्षा हो जाती है। प्रतिभाशाली बालक किसे कहते हैं? तो ऐसे बालक जिनका I Q एक सौ दस से अधिक होता है, उन्हें क्या कहा जाता है? प्रतिभाशाली बालक कहा जाता है। पिछड़ा बालक किसे कहते हैं? तो ऐसे बालक जिनका I Q level nineteen से कम होता है, तो उन्हें पिछड़ा बालक कहा जाता है। और सामान्य बुद्धि के बालकों का I Q कितना होता है? तो सामान्य बुद्धि के बालकों का I Q ninety से वन टेन के मध्य होता है, नाइन्टी से वन टेन के बीच। सृजनशील बालक किसे कहते हैं? तो सृजनशील बालक वे बालक होते हैं जिनमें कुछ नया करने की क्षमताएँ होती हैं, जो नए नए आविष्कार या अनुसंधान करने की क्षमता रखते हैं। तो मतलब जिनमें कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बालक होते हैं जो कुछ नया एक्सपेरिमेंट करते हैं, तो उन्हें क्या कहा जाता है? सृजनशील बालक कहा जाता है। सृजनशील बालकों का आईक्यू कितना होता है? तो इनका एक सौ बीस से अधिक होता है, जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होते हैं। वंचित बालक किसे कहते हैं? तो वंचित बालक वे बालक होते हैं जिन्हें शिक्षा के उचित अवसर प्राप्त नहीं हो पाए, लेकिन वे पढ़ने की क्षमता रखते हैं, लेकिन वे शिक्षा में वंचित रह गए हैं। तो जैसे कुछ बच्चे पढ़ने के लिए बहुत उत्साहित हैं, पढ़ना भी चाहते हैं, मगर उनके लिए संसाधन न होने के कारण वो वंचित रह जाते हैं शिक्षा से, तो उन बालकों को क्या कहा जाता है? वंचित बालक कहा जाता है। तो वो कौन कौन से होते हैं? आदिवासी क्षेत्रों के बच्चे, बाई के बच्चे और मजदूर का बच्चा, ये पूरी तरह से पढ़ नहीं पाते हैं प्रॉपर तरीके से, तो ये कौन से हो जाएंगे? वंचित बालक।
बाल अपराधी बालक कौन होते हैं? तो बाल अपराध बालक वे बालक होते हैं जो समाज में मान्य अधिनियम का उल्लंघन करते हैं, बाल अपराध बालक कहलाते हैं। जैसे छोटे बच्चे कोई गलत काम करते हैं जो अपराध की श्रेणी में आता हो तो उन्हें क्या कहेंगे? बाल अपराधी बालक कहेंगे उन्हें। बाल अपराधियों के प्रकार बताइए। तो जैसे चोरी करने वाले बालक, स्कूल का फर्नीचर तोड़ने वाले बालक, स्कूल में मारपीट हिंसा करने वाले बालक, स्कूल के रिपोर्ट कार्ड में छेड़छाड़ करने वाले, मतलब कुछ भी ऐसा गलत काम जो अपराध की श्रेणी में आता हो तो वो क्या कहलाएँगे? बाल अपराधियों के प्रकार कहलाएँगे। बाल अपराध बाल अपराध बनने के कारण क्या क्या है? जो बाल अपराध बनते हैं तो उनके कारण क्या है, किस वजह से बनते हैं? तो एक अनुवांशिकता के कारण। किसी के पापा वगैरह अगर कुछ गलत काम करते हैं, दो नंबर का काम करते हैं, तो बच्चे भी वही काम करना स्टार्ट कर देते हैं। व्यक्तिगत आवश्यकताओं की पूर्ति ना होने पर, अब किसी को कोई चीज़ की ज़रूरत है, अब वो ना होने के कारण वो चोरी करना स्टार्ट कर देते हैं, तो किस इसका दूसरा क्या कारण क्या हो जाएगा? व्यक्तिगत अवस्थाओं की पूर्ति ना होना। शारीरिक दोष, जैसे बालक हीन भावना से ग्रसित है तो उसे के कारण अपराधी बन जाते हैं। जैसे कोई उससे अगर द्वेष भावना रखता है या कुछ ऐसी जलन होती है तो उस कारण से भी शारीरिक दोष के कारण भी वो अपराधी बन जाता है। घर का वातावरण अशांत होना, अगर घर पे आपके रोज़ाना झगड़ा होता है तो बच्चा भी उसी माहौल में धीरे धीरे ढलने लग जाता है, तो वो भी अपराध करना स्टार्ट कर देता है। और संगति के कारण मतलब जो उनके फ्रेंड हैं, अगर वो भी कुछ उल्टे सीधे काम करना स्टार्ट कर देते हैं तो वो भी उनसे यही काम सीख जाता है। दादा दादी का अधिक लाड़ प्यार, अगर बच्चों पर अगर ग्रैंडफादर और ग्रैंड मदर का अगर ज़्यादा लाड़ प्यार होगा तो वो भी ज़्यादा बिगड़ जाते हैं बच्चे, तो वो भी अपराध करना स्टार्ट कर देते हैं। स्तरहीन मनोरंजन, मतलब एक लिमिट रहती है आप कोई मनोरंजन करने का, अगर उससे आप ज़्यादा नीचे गिर के कोई मनोरंजन करते हैं तो वो भी एक अपराध की श्रेणी में आता है। माता पिता का गरीब होना, जब बच्चा अपने माता पिता को देखता है कि कितने गरीब है तो फिर वो भी गलत राह पकड़ लेता है, तो वो ये भी इसका एक कारण है। पक्षपातपूर्ण व्यवहार, अगर किसी के साथ पक्षपात किया जाता है तो उसके मन में कुछ जलन महसूस होने लगती है, फिर वो अपराध करने के लिए तैयार हो जाता है, तो ये भी एक कारण। माता पिता का तलाक आदि, अगर पेरेंट्स का अगर तलाक हो जाता है तो फिर बच्चे के अंदर भी हीन भावना आ जाती है, इस वजह से भी उसके अंदर ये कारण हो सकता है अपराध का। तो ये उनके मुख्य कारण थे। बाल अपराधियों के उपचार क्या क्या हैं? तो क्या क्या उपचार हैं? मनोवैज्ञानिक विधि, जो साइंटिस्ट होते हैं उनके यहाँ आप ले जाके थोड़ा सा उन्हें समझा सकते हैं, थोड़ा सा वो थोड़ा माइंड वो चेंज कर देते हैं। आपने देखा हो वो माइंड को एकदम से शार्प बना देते हैं, मतलब आपको पूरा भुला देंगे। समाज शास्त्रीय विधि, जो समाज के कुछ लोग होते हैं उनके यहाँ छोड़ के थोड़ा सा समाज के बारे में बताना, और एक वैधानिक विधि जो उपचार के द्वारा सही होती है। तो ये तीन विधियाँ हैं।
समस्याग्रस्त बालक कौन से होते हैं? तो वे बालक जिनके व्यवहार में ऐसी कोई असामान्य बात होती है जिसके कारण वे समस्याग्रस्त बालक बन जाते हैं। जैसे कक्षा में देर से आना, ये उनकी आदत बन गई, स्कूल से भाग जाना, ये भी आदत है। कक्षा में अधिक बातें करना, ये भी आदत है। मतलब एक हैबिट लिमिट से ज़्यादा, तो वो क्या हो जाती है, समस्याग्रस्त बालक कहलाते हैं। अधिक कार्यशीलता होना, गृह कार्य करने ना लाना और कक्षा में पढ़ाई में ध्यान ना लगना, तो ये क्या हो जाएगा, समस्याग्रस्त बालक कहलाएंगे। समस्याग्रस्त बालकों की समस्या शिक्षक द्वारा कैसे दूर की जा सकती है? तो शिक्षकों को चाहिए कि ऐसे बालकों को अलग अलग बैठाएं और सबसे आगे बैठाएं। जो वह बच्चे होते हैं उन्हें अलग अलग जगह पे बैठाएं और हो सके तो सबसे आगे बैठाएं, जिससे कि उसका ध्यान पीछे की ओर ना जाते हुए सीधे बोर्ड की ओर हो, शिक्षक की ओर हो। शिक्षक को स्वयं बालक की समस्याओं के कारणों का पता लगाना चाहिए, जिससे कि वो कारणों को दूर, समस्या को दूर कर सके। शिक्षकों को ऐसे बालकों के घर जाकर उनकी समस्या का भी पता लगाना चाहिए कि ये क्या समस्या है, इस वजह से ये स्टडी या कुछ चीज़ों पर ध्यान नहीं दे रहा है प्रॉपर तरीके से। तो ये बच्चे कौन से हो जाएंगे, समस्याग्रस्त बालकों की समस्या। गिलफोर्ड ने सृजनशीलता के चार तत्व कौन से बताए हैं? तो वो है लोचशीलता, मौलिकता, अपसारीशीलता और केंद्राभिमुख। ये गिलफोर्ड ने सृजनशीलता के चार तत्व बताए हैं। वैज्ञानिक गुण ने सृजनशीलता के कितने तत्व दिए हैं? तो वैज्ञानिक गुण ने सृजनशीलता के पांच तत्व दिए हैं: मौलिकता, अनुकूलता, विचार, विचारात्मक और विचारों का साहचर्य और लोचशील और विविध। ये पांच जो वैज्ञानिक गुण हैं उन्होंने सृजनशीलता के पांच तत्व दिए हैं। सृजनात्मकता के प्रमुख तत्व कौन से हैं? तो मौलिकता, नवीनता, लोचशीलता और विस्तारण करने की क्षमता और विभिन्नता। ये पांच तत्व हैं सृजन, सृजनात्मकता के प्रमुख पांच तत्व ये दिए हुए हैं। तो दोस्तों सृजनशील बालकों की विशेषताएं क्या-क्या हैं? तो क्या-क्या विशेषताएं हैं? तो उसकी निम्न विशेषताएं। सृजनशील बालक जिज्ञासु प्रवृत्ति के होते हैं। सृजनशील बालकों में उच्च महत्वाकांक्षा होती है। सृजनशील बालकों के विचार व्यापक होते हैं। उनमें संवेदनशीलता अधिक पाई जाती है और एकाग्रता भी पाई जाती है, जो सृजनशील बालक होते हैं। मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, यह किसने कहा था? तो यह अरस्तु ने कहा था। मनुष्य के सामाजिकरण की पहली पाठशाला कौन सी होती है? तो पहली पाठशाला घर व परिवार, दूसरी खेल का मैदान और तीसरी स्कूल होती है। कहाँ पर बालक का सामाजिकरण के नियम स्वयं सीखता है? तो खेल के मैदानों में, जैसे आपस में सहयोग करना, अपने क्रोध पर संयम रखना और त्याग करना, ये कहाँ सीखता है? खेल के मैदान में।
बालक में नकारात्मक सोच कौन सी अवस्था में उत्पन्न होती है? तो बालक में नकारात्मक सोच किशोरावस्था में उत्पन्न होती है। तो दोस्तों ये थे आज के 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आगे भी मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियो बनाता रहूँगा और जो लोग संविदा शिक्षक की तैयारी कर रहे हैं वो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।